स्टार्ट करते हैं आजी गुलास को कोडिनेट जमेटरी निर्दसांग जयामिती इसके हिस्टोरिकल बैग्राउंड को समस्ते पहले तेल्स 642 546 बिशी पाइथागरस 582 500 बिशी और यूकलिट 300 बिशी इन सभी दोगों ने जमेटरी को मैच्स के अंदर एक नही पहचान दिलाई फ्रांसिसी माथमेटिक्शन रेने दकाटे 1596 तू 1650 AD चक्त 1637 A.D. जिसमें रेने दकार्टे ने लाज जमेट्रिक नाम के एक बुक इंट्रडूस करी और उसमें 13 9. माई जमेट्रिक को साथ इंड्रूस किया और आसे काडिना जमेट्रिय ये अपने अस्च्च फुसानि है जी सर्फेस को इक्षें्ड करते हैं वो कुछ कैसे तो मैं इसको कुछ ऐसा एक्स्टेंड कर रहा हूँ अब यह इतना वरा हो गया अब यह जो सर्फिस हुआ यह सर्फिस कुछ आपको एक्स्टेंड हो करके इतना वरा बने गया यहां से लेकर यहां तक अब इसे फिर से एक्स्टेंड कर रहा हूँ और एक्स्टेंड करें कुछ अब ऐसा कर दिया अब यह और बरा हो गया जो यहां से लेकर यहां तक का हो गया अब इसे कुछ और बरा कर दी वो यहां से लेकर यहां तक हो गया तो यह क्या रहा यह जो सर्फिस रहा यहां से लेक आपने इसको बढ़ा के बढ़ा के इंफाइनाइटली फार्ट तक ले गया और ऐसे आपको प्लेन मिला प्लेन को बोल्ट पे ड्रॉ करते हैं एक पॉइंट को हमने डाला जहां पर पॉइंट एक और भी पॉइंट पॉइंट B, पॉइंट C, हमने रखे, अगर हम आपको कहें कि हमें पॉइंट A पे पहुँचना है, तो आप क्या कहोगे, आप यह कहोगे, कि यह जो लेफ्ट एज है, लेफ्ट एज से कुछ इतना सा दूर, यह कॉइंट A है, माली यह 3 सेंटिमेटर है, लेफ्ट एज से 3 सेंटिमेटर इंसाइड प्लेन में, पॉइंट A, यह जो पॉइंट B है, इसका भी हमने 3 सेंटिमेटर ही रखा है, और जो पॉइंट C है, इसका भी हमने 3 सेंटिमेटर ही रखा है, लेफ्ट एज से, तो क्या लेफ्ट एज से 3 सेंटिमेटर इंसाइड अगर बोल दी जाए, तो यह जरूरी है कि पॉइंट A पर ही पहुँचे जाएगा, नहीं, ऐसा कोई जोड़ी नहीं है, आपको पॉइंट अगर Y पर पहुच्छा, तो कुछ ऐसा कह सकते हैं क्या, यह जो बॉटम का इज है, इस बॉटम के मना से, यह जो पॉइंट है, वो फूइंट है, सेंटिमेटर करमें 10 सेंटिमेटर आज, कि बॉटम की एज से पॉइंट ए 10 सेंटिमीटर पर रहा है और यह जो लफ्ट एज है इससे पॉइंट ए 3 सेंटिमीटर अभी है इंसाइड प्लेन के अंदर तब तो पॉइंट एज पर पहुंचे जा सकता है पॉइंट भी कुछ ऐसा यह माली 7 सेंटिमीटर पॉइंट सी माली 2 सेंटिमीटर तो आपको पॉइंट ए पर पहुंचना है या पॉइंट ए पर पहुंचना है या पॉइंट ए पर पहुंचना है या पॉइंट सी पर पहुंचनी आपको तो दो लाइन्स आपको फिक्स करने परेंगे ये दोनो लाइन्स आपस में एक दूसरे को जहां इंटरसेक्ट करेंगी पॉइंट अफ इंटरसेक्शन तेकन एज दे जीरो विच इज ओरिजिन ओ और इसे जीरो कहा जाता है मतलब जीरो कहा जाएगा लफ्ट एज एड बॉटम एज ये दोनो पेर्स आफ लाइन के लिए जीरो है ये दोनो फिक्ष लाइन ओरिजिन पे जहां पे इंटरसेक्शन हो रहा है जीरो है इंटरसेक्शन ओरिजिन के जो वैल्यू है दोनो लाइन के लिए जीरो है इंटरसेक्शन पॉइंट पे फाइनली आपको यह समझ में आया होगा कि अगर हमारे पास किसी भी पॉइंट को लोकेट करना है तो पॉइंट को लोकेट करने के लिए दो चीजे का होना अत्यनत अवस्यक है एक तो पॉइंट फिक्ष्ट जो करेंगे वो और दूसरा दिश्टेंस जो फिक्ष्ट दिश्टेंस होगा जिसको आप यूनिट के रूप में यूज करेंगे तब जाके आप किसी भी पॉइंट को लोकेट कर पाओगे एपसॉल्यूट सेंस में किसी भी पॉइंट का लोकेशन पॉस्बल नहीं है जैसा आपने देखा ए कि पहुशने के लिए हमें इसकी भी जोरत पढ़ेगी सिर्फ यह थ्री सैंटि मीटर ले लेने से हम centrी सकते के अगर हमें वह पर पहुंचना है तो यह 3 सांलिट biggest 7 सैंल भी लेनी पर देगा में स्थिंवर्भ किसे पर वी ona है जो bottom की fixed line है, fixed edge है, इन से distance measure ना करेंगे, तो हम इस line में कहीं भी 3 cm दूर जा सकते हैं. अब इस line में हमें A पे पहुँशना है, तो हमने इस distance को fixed कर दी, यह bottom की line से, bottom की edge से, point A, या point B, या point C, किसी भी point का, eject, जो location होगा, वो आप origin को fixed किया बेगर नहीं बता सकते हो, और एक, जो distance की unit measure करोगे, तो वो distance आपको रखनी परेगी, तो यहाँ पे हमने इसी बात को दिख रखा है, यह दोनों बात आपको समझे में आ गई, तो origin, जो fixed point होगा, इसका respect में, किसी दूसरे point को आप locate कर पाऊगे, यहाँ यह 3 cm पे हैं, या 5 cm पे हैं, अपने पास यह कुछ plane है, एक plane यह है, और एक दूसरा plane यह है, यह दुनों एक दूसरे के हमने parallel shift करी है, ठीक है? और एक इसके ऊपन एक तीसरा plane लेके आपके, यह बने, यह तीन plane है, पने पास, यह जो 3 planes है, यह सो कुछ ऐसा set कर लूँ, यह, एरा 3 planes, यह 3 के 3 planes एक दूसरे के parallel shift है, इसी चीज़ को कुछ बोर्ट पे draw करते हैं, यह दूसरे के आपके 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 आपक एक दिस्तरी प्लेन कुछ आसे अब इन तीनों प्लेन को कुछ आसे अमने स्क्राइब एक प्लेन है यह एक प्लेन है यह दूसरा प्लेन जो था इसको आमने कुछ ऐसे सट करा यह दूसरा प्लेन रहा और यह कुछ थीसरा प्लेन रहा कुछ ऐसे अमने सट करें यह थ्री प्लेंस थ्री प्लेंस दिख रहा होगा आपको एजय विडाईब एंग 15 वार ओंग 15 वाराई फिर गवारा अजावाई जड़ को भाराई आपेंने हुआंगे आपट्रे लारा नहें टो अंगे ए नापन है यह एक प्लिन हो गया यह दूसरा प्लिन और यह रहा तीसरा प्लेन इस सइड़ ब्लाइब है, दो ओर 15 से हैं भी जो, थे यह जा घुक मेदा हैं में तो पिर भी पर रज़ा पाहला बीन हैं में पाहला रहा दो फिले एक उड़ा गे जब में उड़ा बीन हैं यह जो झाल रिमन में जो कर दो उड़ी कि आपक एक एक भा हम साभार अठागन इससे मैंने कुछ ऐसे डॉक करती है अब इस प्लेन में जो आपको यह प्लेन दिख रहा है और यह प्लेन दिख रहा है और यह प्लेन दिख रहा है तिनों का कॉंबिनेशन यह प्लेन का एज इंटर्सेक्टिंग पॉइंट ओरिजिन यहाँ जो एज है इसे ही एक्स इसे ही वाई और इसे ही जे कहने का मतलब यह है कि यह जो एक्स ओ वाई यह जो इधर का जो रिजन बना यह वाला रिजन यह रिजन एक्स वाई प्लेन हो गया ओर इजिन से जो लाइन होरजेंटल दिख रहा है जिसे हमने एक्स बोल रखा है एक दूसरा लाइन वाई बाटिकल और एक जेड जो वाई और एक्स दोनों पे परपेंडिक फुले रहें तो यह जेड एक्स लोग अगर अपने पास एक्स और वाई एक्स पे बात करनी है तो यहाँ जो सत्रा दिख रहा है सर्फेस यह वादी इस सर्फेस के उपर पॉइंट हमने ड्रॉकरी और यहाँ पॉइंट एक्स वाई प्लेन में है तो एक्स वाई प्लेन में है यह ओरिजिन है ओरिजिन के रिस्पेक्ट में इस point को हम कुछ ऐसा कह सकते हैं कि यह y-axis से कुछ इतना distance पर है जो x distance मेजर करी और यह जो x-axis जे इस x-axis से y के direction में magnitude यह कुछ y है तो यह जो point है इस point का coordinate x,y जो ordered pair है x पहले होगा y फिर उसके बाद होगा x,y is not equals y,x इस बात को हम देखें जागें तो इसे ही ordered paired बोलते हैं तो ordered pair की format में coordinate system को लिखा जाता है Cartesian coordinate system और अगर यही point को z axis में कुछ ऐसा उठा दिया जाए अगर यह point मैंने हमने इसको उठा के यहां पर लग दी तो क्या हो तो यहां point x और y surface में लाई कर रहा है और यह z axis इतना z axis जो है यह बारी इस पे इतना distance उठा हुआ है है ना इधर बाहर के ओड़ बाहर के ओड़ बाहर के ओड़ लिएंके perpendicular outward तो xyz ती एक्सिज त्री डायमेंशनल अगर टू डायमेंशनल आपको रखनी है तो इन तीनों parameter से किसी दो parameter को ले तो x और y बन जाएगा ठीक है जिसे टू डायमेंशनल कार्टिजन गेमेंटिक्स हम लोग कहते हैं और यह रेक्टांगुलर या फिर पोलर या फिर ऑबलिक या फिर ट्रैंगुलर कुछ ऐसा टू डायमेंशनल कोडिनेट गेमेंट्री यूज करते हैं हम लोग ठीक है तो इतनी सारी बात को जहाने केगा थैंक्यू समझ